एक समय की बात है एक गा में बहुत ही सुन्दर पिहू का परिवार रता था पिहू के पिता एक छोटी सी कमपनी में काम किया करती थे और पिहू की मा घर का काम समालती थे और पिहू कोलेज के साथ साथ अपने पापा के कामों में हाथ बताया करती थे ऐसे ही दिन बीद रहे थे पिहू बेटा कहा हो थोड़ा इधर आओ तो जी पिताजी अभी आई बोलिये क्या बात है तुम्हारी पढ़ाई केसी चल रही है और आज कोले जाना है की नहीं पढ़ाई एकदम ठीक ठाक चल रही है पिताजी और आप काम पे जाए हम कोले जाके ले चले जाएंगे ठीक है मैं काम पे जा रहा हूँ तुम अपने कोले चली जाना इतना बोल के पिहू के पिता अपने काम पे चली जाते हैं और थोड़ी दिर बाद पिहू भी कोले चली जाती है इसी तरह एक दुसरे के खुशी में परिवार चल रहा था और फिर एक दिन पिउ की साधी हो जाती है और पिउ अपने सोस्राल चली जाती है जहां उसके साथ बहुत बुरा वर्ता होता है पिहू, तुम मेरे साथ मेरे बेट में नहीं सो सकती क्यूं जी, आप ये कैसी बाते कर रहे हैं, हम आपकी पतनी है मैंने कह दिया, सो कह दिया, बस जित की बात सुनके, पिहू बहुत चिंतित रने लगती है जिसके कारण घर के कामों में मन नहीं लगता है और घर के काम भी ठीक ठाक से नहीं होता है काम ठीक से ना होने के कारण पिहू की सास हीना पिहू से नाराज रने लगती है और सोचती है, इस लड़की से धंक कोई काम भी नहीं हो रहा है और मेरा बेटा भी इससे खुच नहीं है, इसका कुछ करना पड़ेगा सासु जी मैंने कपड़े धो के सुखने के लिए डाल दिये हैं और खाना टेबल पे लगा दिया है आके सब खाना खाली जिए ठीक है ठीक है अब तुम जाब जीत बेटा आओ खाना खालो हिना फिर सब को खाने पे बुलाती है और सब खाना खाते हैं बचा कुछा खाना पीऊ को दे देते हैं जिसे देख पीऊ को बहुत बुरा लगता है उदासी मन से पीऊ कहती है सासुमा मैंने क्या गल्ति की है जो आप लोग मेरे साथ ऐसा कर रहे हैं ये तुम क्या बोल रही हो पिऊ हम लोग क्या कर रहे हैं तुम्हारे साथ हम लोग कर नहीं रहे हैं तुम्हारे साथ ऐसा हो रहा है आप ये क्या बोल रहे हैं सासुमा मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है अब इसका उपाय तुम्हें खुद करना पड़ेगा इस तरह बोल सब वहां से सेले जाते हैं और जित भी अपने काम पे चला जाता है सारा काम खत्म करने के बाद पिहू भी अपने कमरे में चली जात लगाती है और फिर अभी उसकी सास आवाज लगाती है पीहू क्या कर रही हो साम होने बाली है वरतन सारे यसे ही पड़े हैं धोनागा यह क्या जी अभी सभ हो जाएगा फिहू अपने सास की हर बात सुनने लगी जो कुछे हम करने को करती फ्युक्ता फट सारा निटा दे जिसके चलते पिवु की सास पिवु से खुश रने लगी इसी तरह कुछ दिन बीच जाते हैं और एक दिन जित के कमरे में आग लग जाती है जैसे तेसे आग तो भूच जाती है हे भगवान हमारे घर को क्या हो रहा है अभी अभी तो सब सही चल रहा था अचानक ये आग केसे लग गए पता नहीं मा जी ये आग केसे लग गए उस रात को सब लोग बहुत चिंतित रहे और फिर अगली सुभा जब सारे लोग नास्ता करने बैठे थे तो किचन से अचानक कुकर फटने की आवाज आती है जहां पिहू कुछ काम कर रहे थी कुकर की आवाज सुन सब भाग के किचन में जाते हैं पिहू तुम ठीक तो हो और ये कैसे हो गया पता नहीं जी मैंने तो एकदम अच्छे से दाल चड़ाई थी पर पता नहीं ये कैसे हो गया पता नहीं मेरे घर में किसकी नजर लग गई है, जो ऐसा हमारे घर में हो रहा है, लगता है घर में पूजा और हवन कराना पड़ेगा। फिर अगले दिन हिना एक गुरुमा को गुलाती है, जो की काले जादू को भागाने का काम करती थी। गुरुमा जब हिना के घर आती है तब इस घर में आए दिन बहुत घटनाए होगी और आपके घर के बड़े बेटे को जानका भी खत्रा है गुरुमा अब आफिक खुच उपाई कर दिजिए ठीक है हम एक पुजा करेंगे हमें कुछ चावल की आई सकता है गुरुमा की बाते सुनकर पिहुत तुरंद किचन में जाती है और चावल लेके आती है फिर गुरुमा ने चावल सबके हाथों में दे देती है और तंत्र मंत्र से एक रहस्य पता करती है ये आपकी बहु है ना हाँ गुरुमा क्या इसी के उपर किसे ने काला जादू किया है हाँ इसी के उपर काला जादू हुआ है आज इसे आकेले सुने दिना है फिर सब लोग अपने अपने कमरे में सुने चले जाते हैं और पिहु अलग कमरे में सोने चली जाती है। थोड़ी दिर बाद पिहु को अलग-अलग तरह के सपने आने लगते हैं। पिहु तुमारे साथ जो हो रहा है उसका उपाई केवल मेरे पास है। तुम मेरे पास आओ, मैं तुमारे घर के गार्डन में हूँ। पिहु अचानक से चौक के उठती है, और सपने में जैसा देखा, उसी तरह वह गार्डन में जाती है। जहां उसे एक पड़ी मिलती है। आप कौन हो? और आप मेरे गार्डन में क्या कर रही हूँ। मैं एक पड़ी हूँ, जो अभी तुमारे सपने में आई थी। क्या वो आप ही हो? हाँ मैं ही हूँ, अब बताओ, तुमारे साथ क्या समझ चाहे। परी की बात सुनके पिहु परी को सारी बात बताती है, और कहती है। अब आप ही को चुपाय कर दिजे परी जी। पिहु की बात सुनके परी कहती है, पिहु ये सब एक धोंगे, तुम्हें बस इस घर से निकालने के लिए, लेकिन तुम चिंता मत करो, सब ठीक हो जाएगा। परी की बाते सुनके पिहु के मन में थोड़ी खुसी आ जाती है, और फिर परी अपना छड़ी गुमाती है, और पिहु को एक बरतन में थोड़ा जल देती है। ये लो पिहु, इस जल को तुम अपने घर में छिड़क देना, इससे तुम्हारी सारी परिशानिया खत्म हो जाएगी, और सब तुमसे प्यार करने लगेंगे। हम लोग के वीडियो को देखने करिए लाइक करें, सिस्क्राइब करें, फाइक्यू।